रख होसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा ठक कर ना बैठ आए मंजिल के मुसाफिर तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्प्रिंग एंड हीलिंग विद जीसी और दोस्तों आप लोग कैसे हैं जाहे सीवात है अच्छे ही होंगे दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर करें तो चलिए पॉइंट पे आते हैं दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी ध्यान क्यों और कैसे करें आज योग और ध्यान बहुत ही सामान्य शब्द हो गए हैं हम सभी इससे भली भात परचित हैं और हम में से काफी लोग योग भी करते हैं टीवी और इंटरनेट से इसमें काफी सहायता की है पर अक्सर यही देखने में आता है कि हम इसकी शुरुआत तो जोर सोर से करते हैं पर धीरे धीरे इसमें उत्साह की कमी होती जाती है और हम इसे त्याग कर सुबह की सैर, दोड, जिम, जाना आदी शुरू कर देते हैं जिसमें थोड़ा नयापन और आधुनिक्ता से जुड़ा मैसूस होता है आम तोर पर ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम ध्यान करते समय बोरियत का अनुभव करने लगते हैं बोरियत इसलिए क्योंकि कुछ नया नहीं, कुछ रोचक नहीं, कुछ मसालेदार नहीं पर यकीन मानियें, इससे रोचक, मजेदार और अभूत पूर्व उल्लास आपको कहीं नहीं मिल सकता बशर्ते आपको पता करना हो की करना क्या है और कैसे ध्यान लगाने का मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आपका शरीर बेजान या मृत हो गया है जैसे नीद में होता है निद्रा अचेतन ध्यान है और ध्यान सचेतन निद्रा दोस्तो आज की भाग दोड़ भरी जिंदगी में हम सब खुसियों के पीछे भाग रहे हैं एक विध्यार्थी अच्छे नंबरों से पास होने के लिए चिंतित रहता है वह पास हो जाता है पर खुशी नहीं होती चिंता होती है सोचता है जब नौकरी लग जाएगी तो खुशिया मिलेंगी नौकरी भी मिल जाती है फिर भी वह आगे सोचता है प्रमोशन होने पर खुशिया मिलेंगी पर उसे और आगे की चिंता होती है वह हमेशा भविश की खुशिया पाने में लगा रहता है और वर्तमान की खुशियों को व्यर्थ जाने देता है वह कभी यह नहीं समझ पाता कि खुशिया कहीं बाहर नहीं किसी भविश में नहीं बलकि अभी है यहीं है उसके अंदर है उसके अंतरमन की शान्ती में है और इस खुशिय को लगातार महशूस करने वाला माध्यम ही ध्यान है योग का अर्थ है आत्मा को परमात्मा से जोड़ना ध्यान में जाकर ही इस कार्य को किया जा सकता है ग्यान मारगी साखा के इतने बड़े संत यह बात यूं ही नहीं कहे गए है सच है हमारे शरीर के अंदर विराजमान आत्मा उस परमात्मा का ही एक अंश है तो जब परमात्मा सर्वग है सर्व व्यापी है सर्व सत्ति साली है तो हम क्यों नहीं जिस प्रकार हीरे का एक टुकड़ा भी परमाडु संरचना में बड़े हीरे के समान ही होगा ठीक वैसे ही परमात्मा की शक्तियां भी हमारे अंदर है जरूरत है उसे जानने की पहचानने की जिसने जाना वो ही उसका उप्योग कर सकता है अन्य था एक अज्यानी की तरह वै हीरे को बस एक चमकदार पत्थर समझ कर फेग देगा इन शक्तियों को ध्यान में जाकर ही जाना जा सकता है ध्यान में जाने के लिए हमें बाहरी दुनिया के शोर गुल से हट कर अपने अंतरमन की आवाज को सुनना होगा अब अंतरमन की आवाज कैसे सुनी जाए बहुत आसान है अगर हम बाहर की आवाजों को सुनना बंद कर दें तो जो आवाज रह जाएगी वही अंतरमन की आवाज है और इसे सुनना ही ध्यान या समाधी है किन्त बाहर की आवाज के साथ साथ कुछ आवाजे या कहिए शोर गुल हमारे अंदर भी चल रही होती है आपने आख और कान बंद कर लिया पर दिमाग का सोचना अब भी जारी है कल आफिस जल्दी जाना है घर का राशन खत्म हो गया पत्नी को आज बाहर खाने पर ले कर जाना है आधी आधी बाते जो हमारा ध्यान अपनी ओर भटकाती है किन्त इसे दूर करना भी कठिन नहीं है जब आप अपने कान बंद करते हैं तो आपको दो आवाजे सुनाई देगी एक आपके धड़कन की और दूसरी सांसों की इन दो के अलावा एक तीसरी आवाज भी है जो हमें अपना ध्यान उसी की ओर केंद्रित करना है यह आवाज बिलकुल जिंगुर की तरह होती है यकीन नहीं आता तो आप करके देखिएगा धीरे धीरे आपको अन्य आवाजे भी सुनाई नहीं देगी पर जैसे जैसे आप ध्यान करते जाएंगे यह आवाजें पस्ट होती जाएंगी कभी आप धीमी गति से बह रहे नदी के जल के प्रवाह की आवाज सुनेंगे तो कभी रिंजिम गिर्ती बारिश के बूंदों की वे सारी आवाजे जो आप बाहर की दुनिया में सुनते हैं आपको अपने अंदर भी सुनाई देंगी और धीरे धीरे कभ आप आत्म अनभूती की और कदम बढ़ा चुके होंगे आपको पता भी नहीं चलेगा अब हम ध्यान लगाने की विधी सीखेंगे पर याद रहे ध्यान में जाना एक मजेदार कार होना चाहिए ना कि एक यातना देने वाला जैसे आपने कभी सुना होगा दोनों भवों के बीच ध्यान लगाना चाहिए किन्त थोड़ी देर बाद ही इससे सरदर्द होने लगता है और हम कुछ मिनट बाद उब जाते हैं दोस्तो ध्यान लगाने के लिए निम्न प्रक्रिया का पालन करें एक आराम दायक वा शान्त जगह का चुनाओ करें जो कोलाहल से दूर हो और जहां आप आराम से बैठ सकें आप पलती मार कर भी बैठ सकते हैं या फिर कुर्सी पर बैठे बैठे भी ध्यान लगा सकते हैं आखे बंध हो और कानों में एर पलग लगाए किसी भी दवा दुकान में पंदरा रुपए की कीमत में नारंगी रंग का एर पलग खरीद लें ना मिलने पर रुई का उपयोग भी कर सते हैं दस लंबी सांसे ले धीरे धीरे आराम से और गहरी सांस ले और उस और उसी तरह आराम से सांस छोड़ें सांस छोड़ते समय दस से एक की एक तक की उल्टी गिनती गिने याद रहे गिनती सिर्फ सांस छोड़ते समय ही गिननी चाहिए लेते समय नहीं अपने अंदर की आवाज पर ध्यान के इंद्रित करें मस्तिस्क में चल रही आवाजों को सिर्फ सुनें उनका विसले सड कदा पिना करें सुनने की चाहत भी ना करें वो खुद सुनाई देंगी मन शान्त रखें अपने सोच को भटकनी ना दें अगर कभी सोच भटकती है तो तो परेशान नहूं खीजे नहीं प्यार से मुस्कुरा कर उन्हें वापस अपने और ले आईए वैसे भी एक बार आपको मस्तिस्क में चल रही आवाजे सुनाई देने लगी तो खुद बाखुद अपना ध्यान वापस नहीं वहीं आ जाएगा और आपका दिमाग बाहरी बातों को सोचना बंद कर देगा तो ये रहा ध्यान का तरीका पर इसका उचित प्रतिफल जल्दी पाने के लिए आपको अपने शरेर को निर्मल और स्वच्छ करना होगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद